नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। दोस्तों, हमारी भारतीय संस्कृति में छोटी या फिर बड़ी कोई भी पूजा करने के लिए कुछ निश्चित नियम निर्धारित किए गए हैं और दोस्तों, इन नियमों का पालन करते हुए ही हमें पूजा पाठ आदि करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों तभी हमारी पूजा का कोई अर्थ होता है और हमारी आराधना का फल हमें मिल जाता है। दोस्तों, कई बार हम पूरी श्रद्धा और भक्ति पर पूजा तो करते हैं, लेकिन दोस्तों फिर भी हम मनोकामना पूरी नहीं कर पाते हैं और दोस्तों हमारे कष्टों का निवारण नहीं होता है और हमें मानसिक शांति भी नहीं मिल पाती है। ऐसा दोस्तों क्यों होता है, चलिए जानते हैं और आखिर क्यों आपको पूजा का मनवांछित फल नहीं मिलता है और दोस्तों आपका मन भी हमेशा अशांत रहता है। तो दोस्तों इसका कारण ये भी हो सकता है कि आपकी पूजा करने का तरीका शायद गलत हो सकता है, या फिर दोस्तों आप पूजा करते समय कुछ ज़रूरी चीज़ों को भूल रहे हैं, जिसकी वजह से दोस्तों आपकी आराधना ईश्वर तक नहीं पहुंच पा रही है। और दोस्तों आपके शास्त्रों में बता दें कि हमारे शास्त्रों में जितनी भी पूजा सामग्री बताई गई हैं उनमें सभी वस्तुओं की एक विशेषता और दोस्तों एक महत्व होता है, चाहे कुमकुम हो, रोली हो, चावल हो या फिर दोस्तों धूप दीप हो। आज हम आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जो कि हमें पूजा करते समय में हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। साथ ही दोस्तों भगवान श्री कृष्ण के अनुसार ऐसी वह कौन सी चीज़ें होती हैं जिससे दोस्तों पूजा घर में रखने से सुख समृद्धि और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। तो आइए दोस्तों अब जान लेते हैं, लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों आपको बता दें कि पूजा करते समय सबसे पहले तो आपको ये देख लेना चाहिए कि आपके मंदिर की दिशा सही है या फिर नहीं सही है। वास्तु के अनुसार दोस्तों घर में मंदिर ईशान कोण में पूर्व दिशा में होना चाहिए। और दोस्तों हर रोज़ सुबह उठकर स्नान करने के बाद में नियम पूर्वक भगवान की पूजा आराधना करनी चाहिए और सुबह शाम ईश्वर के साथ में एक दीपक अवश्य ही ज़रूर जलाना चाहिए। मंदिर के आसपास की जगह दोस्तों हमेशा से आपको साफ रखनी चाहिए। दोस्तों हमारी हर पूजा में कलश का एक अलग ही महत्व होता है।
शास्त्रों में दोस्तों कलश को पूर्णता का प्रतीक माना जाता है। इसके साथ ही दोस्तों पूजा में कलश का उपयोग देवताओं को आह्वान करने के लिए किया जाता है। ईश्वर के सामने दोस्तों तांबे के कलश में पानी भरकर रखना इतना शुभ माना जाता है कि हम अपने ही रोज़ की पूजा करते समय दोस्तों भगवान के सामने तांबे में कलश में पानी भर के रख दें तो दोस्तों उसका चमत्कारी प्रभाव भी हमें अवश्य ही देखने को मिल जाएगा। इसके लिए दोस्तों तांबे का ही कलश लेना है और उसके ऊपर आपको कुमकुम से स्वास्तिक का चिन्ह बना करके उसके ऊपर आपको अक्षत चिपका देने हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि कलश में शुद्ध पानी भरने के पश्चात भगवान के मंदिर में रख देना चाहिए। उसमें दोस्तों थोड़ा सा गंगा जल मिला देना चाहिए। कलश को भगवान की दाहिनी ओर रखना चाहिए। फिर भगवान की पूजा करते समय आपको कलश की भी पूजा कर लेनी चाहिए। उसके बाद में दोस्तों सभी पवित्र नदियों का नाम बोलना चाहिए। पूजा करने के पश्चात आपको कलश में जो भी पानी दिया है उसमें आपको अपने पूरे घर में छिड़क देना चाहिए। इस अभिमंत्रित जल से दोस्तों दिनकर सकारात्मक ऊर्जा निकलती रहती है, जिसके चमत्कार की वजह से दोस्तों आपका पूरा घर अद्भुत शांति से भर जाएगा। इसके पीछे शास्त्रों में अनेकों कारण बताए गए हैं। शास्त्रों में दोस्तों कलश को सुख और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। तो दोस्तों ऐसा करने मात्र से आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होगा, जो दोस्तों परेशानियों को, बीमारियों को, मुसीबतों को और बहुत ही ज़्यादा घटा देगी। इन सभी चीज़ों को दोस्तों ख़त्म करने के लिए आपको शाम को समय में अपने घर में घी का दीपक ज़रूर जलाना चाहिए। तो दोस्तों आशा करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।